नमस्ते, मैं हूँ acharya pratishtha. बालों का झड़ना, बालों का हल्का हो जाना बहुत बड़ी समस्या है और फिर आप लोग हमसे नियमित रूप से पूछते हैं, आचार्य जी आपके बाल बड़े खूबसूरत हैं, आप क्या करती हैं उसके लिए? कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत आसान से तरीके आज आपके साथ साझा करने वाली हूँ जिनसे आप अपने बालों को स्वस्थ रख सकते हैं। सबसे पहला काम, हमें नियमित रूप से फिजिकली एक्टिव रहना होगा। आप सूर्य नमस्कार का नियमित अभ्यास करें, आप अर्ध शीर्षासन का नियमित अभ्यास करें, यानी वो प्रैक्टिसेस जिसमें आप या तो फॉरवर्ड बेंडिंग करते हैं या बैकवर्ड बेंडिंग करते हैं, जिसमें ऊर्जा का प्रवाह आपकी खोपड़ी की तरफ होता है, उसको करना बहुत आवश्यक है अगर आप बालों को स्वस्थ रखना चाहते हैं। लेकिन ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कहते हैं हम बहुत एक्सरसाइज नहीं कर पाते। अब उसका बहुत सारे कारण हो सकते हैं, कोई बैक पेन का पेशेंट है या किसी को कोई इंजरी हुई है या कोई कम्प्लीटली ऑन बेड है, ऐसे में ऐसा क्या करें कि हमारे बाल स्वस्थ हों, बाल बच जाएं। ये वैज्ञानिक सत्य है कि महिलाओं के कंपैरिजन में पुरुषों में बॉल्डनेस की टेंडेंसी ज़्यादा होती है, गंजेपन की टेंडेंसी ज़्यादा होती है। महिलाओं के बाल तो झड़ते हैं पर गंजापन होना फिर भी उतना कॉमन नहीं होता जितना पुरुषों में होता है, और इसीलिए हेयर ट्रांसप्लांट के मैक्सिमम केसेस आप पुरुषों में देखेंगे एज़ कंपेयर टू फीमेल्स। लेकिन कारण कोई भी हो, निवारण निश्चित रूप से है। तो पहला काम, आप फिजिकली एक्टिव रहें। अगर आप फिजिकली एक्टिव नहीं रह पाते तो आप क्या ऐसी क्रियाएं कर सकते हैं जिसमें आप बालों की समस्या से, अपने बाल झड़ने की समस्या से अपने आप को बचा सकते हैं। देखिए, हमें समझना होगा कि बाल झड़ने के बहुत सारे कारण होते हैं, जिसमें से कुछ जेनेटिक भी होते हैं। कुछ सबसे बड़ा कारण यह है कि ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से हमारी ऊर्जा का संचार नीचे की तरफ रहता है और ब्लड सर्कुलेशन बेहतर ना होने से, ऊर्जा का संचार अपवर्ड ना होने से बाल झड़ने की समस्या होती है। लेकिन एक बहुत मुख्य कारण ये भी है कि अगर आप स्ट्रेस में रहते हैं, चिंता में रहते हैं, आप परेशान हैं, चिंतित हैं, एंग्जाइटी है आपको, नींद आपको अच्छे से नहीं आती, तो आपके बाल निश्चित रूप से झड़ने आरंभ हो जाते हैं। तो आज मैं आपको कुछ ऐसी बहुत सुगम सी क्रियाएं, एक्सरसाइजेज, प्रैक्टिसेस बैठे-बैठे जो आप कर सकते हैं, सोने से पहले आप करेंगे, जिससे आप अपने आप को रिलैक्स कर लेंगे। आजकल हम सब स्ट्रेस से गुजर रहे हैं because of pandemic, because of बहुत सारे financial crunch, financial crisis and lot of other things, emotional problems, personal problems, personal life, किसी प्रियजन का खो जाना, अनेक अनेक समस्याएं। नींद नहीं आती लोगों को, सो नहीं पाते हैं ढंग से, और सर में भारीपन रहता है, सर में दर्द रहता है, आंखों का काम बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, है तो ये हमारा पूरा एरिया कनेक्टेड, तो आंखों से लेकर के सर तक को हम रिलैक्स करेंगे। कैसे? बहुत सुगम सी क्रियाएं हैं। सोने से पहले आप बैठेंगे, इन दो उंगलियों से ये जो लाइन हमारी आंख के नीचे होती है उस पर टैपिंग करेंगे।
कम से कम दस बार। पहला काम ये करना। फिर हम सर्कुलर टैपिंग करेंगे, यानी आईब्रोज से मिड से शुरू करेंगे, clockwise, anti clockwise, clockwise, anti clockwise, clockwise, anti clockwise. फिर जहाँ से आपके आईब्रोज आरंभ होते हैं वहाँ पर हल्का सा प्रेस करेंगे और इसको हल्के हाथ से प्रेस करते करते आईब्रोज के एंड तक ले जाएंगे। फिर से यहाँ से प्रेस करेंगे और इसको आईब्रोज के एंड तक ले जाएंगे। तीसरी बार फिर इसे दोहराना, ऐसा भी आप दस बार करेंगे। और फिर यहाँ पर जब आप, जहाँ आपके आईब्रोज ख़त्म होते हैं इससे पीछे जाएंगे तो एक गड्ढे जैसा आपको महसूस होगा, बस उसको प्रेस करना, रिलीज़ करना, प्रेस करना, रिलीज़ करना, प्रेस करना, रिलीज़ करना, दस बार ऐसा करेंगे। फिर अपनी हथेलियों की कटोरी बना कर के टिका देना और ड्राई मसाज, ऑयल की मसाज तो करें करें, सोने से पहले इस तरह से अपनी जड़ों में पूरा मसाज करना। किसी से करवा सके तो बहुत अच्छा, नहीं तो इस तरह से पूरा मसाज। तो आँखों से लेकर के खोपड़ी तक हमने अपने आप को रिलैक्स किया और उसके बाद आप गहरी नींद में सो जाएंगे। अगर नींद नहीं आती तो योग निद्रा का अभ्यास करें। इन क्रियाओं का आप अभ्यास करेंगे, आप देखेंगे बाल झड़ने की समस्या में आराम होगा। लेकिन अगर आप फिज़िकल एक्सरसाइज कर सकते हैं तो नियमित रूप से ऐसी क्रियाओं का अभ्यास करें जिसमें आप या तो फॉरवर्ड बेंडिंग कर रहे हैं या बैकवर्ड या फिर अपसाइड डाउन हो रहे हैं। और ये भी बहुत महत्वपूर्ण है कि आप अपने आहार का ध्यान रखें, आप हेल्दी प्रोटीन्स लें। हेल्दी प्रोटीन्स यानी वो डब्बाबंद प्रोटीन्स नहीं, ना ही non vegetarian proteins. When I say healthy proteins means happy proteins, यानी जो प्राकृतिक रूप से हमें प्रोटीन्स प्राप्त होते हैं। पानी का सेवन खूब करें, कम से कम चार लीटर पानी दिन में ज़रूर पिएं। बहुत महत्वपूर्ण है कि हफ्ते में एक दिन आप नारियल के तेल से जड़ों में पूरा तेल लगा करके अच्छे से मसाज करवाएं और हफ्ते में दो दिन आप केश लेप ज़रूर लगाएं। और केश लेप में सर्वोत्तम है आप दही लीजिए, दही में थोड़ा सा विनेगर मिला करके इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और रूट से लेकर के एंड तक इसे लगाइए। अगर ये आप नहीं लगा सकते तो आप जब नहाते हैं, आप हेड वॉश करते हैं तो उसके बाद पानी में आधा नींबू का रस मिला लीजिए और इसको अपने स्कैल्प पर, गीले बालों में स्कैल्प पर और पूरे जड़ों तक लगाएं। पाँच मिनट लगा रहने दें और फिर सर धो लें। बहुत आसान से, सुगम से प्रयोग हैं, बस नियमित रूप से इनका अभ्यास करें और हमारा कार्यक्रम देखते रहें।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.